नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे जो कि भारत सरकार के अधीन आने वाले रक्षा मंत्रालय के अधीन एक राजपूताना राइफल रेजिमेंटल सेंटर है जो कि दिल्ली कैंट में स्थित है। और राजपूताना राइफल रेजिमेंट सेंटर के द्वारा विभिन्न प्रकार के डिफेंस सिविलियन स्टाफ के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट कर दी गई हैं। और यह एडवर्टाइजमेंट रोजगार समाचार 10 जुलाई से लेकर 16 जुलाई के मध्य में छपने वाले रोजगार में छप चुका है। और आज यानी 10 जुलाई को यह एडवर्टाइजमेंट ऑफिशियली पब्लिश हो चुकी है। देखते हैं इस वीडियो में आगे आप देखेंगे कि कौन-कौन से पद एडवर्टाइजमेंट हुए हैं और क्या-क्या इनके लिए क्वालिफिकेशन है और क्या एज लिमिट रहेगी और किस प्रकार से आप ऑफलाइन एप्लीकेशन परफॉर्मा भर पाएंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें। चलिए आगे की वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कौन-कौन से पद एडवर्टाइजमेंट किए गए हैं। राजपूताना राइफल रेजिमेंटल सेंटर है जो कि दिल्ली कैंट में स्थित है और इसके द्वारा सबसे पहला जो पद एडवर्टाइज किया गया है रसोइया यानी कुक। कुक के लिए कुल 11 पद एडवर्टाइजमेंट किए गए हैं। कुक के अनारक्षित यानी कि जनरल श्रेणी के लिए 7 हैं और अनुसूचित जाति यानी एससी के लिए 2, EWS economically weaker section के लिए 1 और एक्स सर्विसमैन के लिए 1, कुल मिलाकर 11 पद रसोइया यानी कुक के एडवर्टाइज किए गए हैं। और कुक के लिए जो क्वालिफिकेशन है, किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिकुलेशन या समतुल्य आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और भारतीय भोजन पकाने का आपको ज्ञान या ट्रेड में कुशलता होनी चाहिए। और वांछनीय योग्यता की बात करें, ये डिज़ायरेबल है, ये ज़रूरी योग्यता नहीं है। ट्रेड में एक वर्ष का अनुभव होगा तो आपको वरीयता दी जाएगी। आगे देखो दूसरा पद है बूट, बूट निर्माता यानी कि Boot Maker. Boot Maker के कुल 2 पद हैं, जिसमें भूतपूर्व सैनिक के लिए एक पद है और हैंडीकैप्ड के लिए एक पद है। हैंडीकैप्ड में जिस कैंडिडेट को, जो कैंडिडेट जिसकी अपंगता एक टांग से अपंगता है, उस कैंडिडेट के लिए Boot Maker की वैकेंसी है। और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है मैट्रिकुलेशन है और सभी कैनवास, वस्त्र लाने ले जाने, चमड़े की मरम्मत तथा उपकरण और बूट बदलने में सक्षम होना चाहिए। इसके बाद पोस्ट है बढ़ई यानी Carpenter की। Carpenter का एक पद है और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन की बात करें, ये सारे पद लेवल 2 के हैं। और क्वालिफिकेशन की बात करें, किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिकुलेशन पास कर रखी होनी चाहिए और संबंधित ट्रेड में किसी भी मान्यता प्राप्त औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी आईटीआई से प्रमाण पत्र भी होना जरूरी है बढ़ई के लिए, Carpenter के लिए। इसके बाद पोस्ट है धोबी के, धोबी यानी Washerman का 2 पद हैं और इन 2 पदों के लिए अनिवार्य जो योग्यता है वो किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिकुलेशन या इसके समतुल्य आपने उत्तीर्ण कर रखा होना चाहिए। सैनिक और सिविल कपड़ों की अच्छे से धुलाई करना आना चाहिए। और इसके बाद बात करते हैं नाई। नाई के कुल 6 पद हैं यानी बार्बर के कुल छः पद हैं और लेवल वन की वैकेंसी है। और नाई के लिए जो ज़रूरी योग्यता है, किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिकुलेशन या उसके समतुल्य आपकी योग्यता होनी चाहिए। और नाई के ट्रेड में कार्यकुशलता भी आपकी होगी, तभी आप नाई के पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद है पद है सफाई वाला। सफाई वाला के कुल दो पद हैं और अनिवार्य योग्यता की बात करें, मैट्रिकुलेशन किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से होनी चाहिए या उसके समतुल्य कोई भी आपकी योग्यता होनी चाहिए। और संबंधित ट्रेड में ड्यूटी में निपुण और ट्रेड में एक वर्ष का अनुभव हो तो आपको वरीयता दी जाएगी, ये वांछनीय योग्यता है। और इसके बाद बात कर लेते हैं आयु सीमा की। आयु सीमा इस एडवर्टाइजमेंट के पॉइंट नंबर दो पर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं पॉइंट नंबर दो पर आयु सीमा अनारक्षित पदों के लिए 18 से 25 वर्ष, अन्य पिछड़ा वर्ग पदों हेतु 18 से 28 वर्ष, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति पदों हेतु 18 से 30 वर्ष और भूतपूर्व सैनिक सशस्त्र बलों में कम से कम छः महीने की निरंतर सेवा करने वाले भूतपूर्व सैनिक को अपने वास्तविक आयु से उस सेवा की अवधि, पूरी अवधि को घटाने की अनुमति और परिमाणित आयु अधिकतम आयु से तीन वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। और जो हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं उन्हें भी ऊपरी आयु सीमा में दस वर्ष की छूट मिलेगी। और इस पदों के लिए, इन पदों के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई करने के साथ साथ आपने क्या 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 डॉक्यूमेंट लगाने हैं, वो डॉक्यूमेंट की जो सूची है वो इस एडवर्टाइजमेंट के पॉइंट नंबर सात पर दर्शाई गई है। और आपने जन्मतिथि के समर्थन में मैट्रिक प्रमाण पत्र, नगर पालिका से इशू किया हुआ जन्म प्रमाण पत्र और आवेदित पद आवेदित पद के संदर्भ में शैक्षणिक अर्हता के अंक पत्र यानी कि आपने मैट्रिकुलेशन का अंक पत्र डीएमसी आपने लगानी है। तहसीलदार रैंक से किसी अधिकारी से अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, गैर पिछड़ा वर्ग, सॉरी अन्य पिछड़ा वर्ग ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र की स्वयं सत्यापित फोटोकॉपी आपने लगानी है। और यदि आप विकलांग हैं, विकलांगता के लिए आपने अपना विकलांगता प्रमाण पत्र जिसमें कम से कम आपकी विकलांगता चालीस प्रतिशत से अधिक हो या चालीस प्रतिशत हो तब आप अप्लाई कर पाएंगे। और जो भूतपूर्व सैनिक हैं और इन पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो अपना डिस्चार्ज बुक की फ़ोटोकॉपी लगाएंगे सेल्फ अटेस्टेड करते हुए। यदि पहले से कहीं आप सर्विस में हैं तो वर्तमान नियोक्ता से आपने एनओसी लेकर तभी आप इन पदों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और आवेदन के साथ आपने फ़ोटोकॉपियाँ मूल प्रमाण पत्र नहीं भेजने हैं, इस बात का आप ध्यान रखें। मूल प्रमाण पत्र केवल आपको साक्षात्कार के समय ही प्रस्तुत करने होंगे। और जो आवेदन पत्र अपठनीय होंगे, अपूर्ण होंगे, यानी कि पूर्ण रूप से भरे हुए नहीं होंगे, और उनके साथ एक पाँच रुपये की डाक टिकट का स्वयं स्वयं पता लिखित एक लिफाफा नहीं होगा तो उन्हें भी सीधे रूप से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। और आज की वीडियो में बस इतना ही। इसमें हम आपको एक जो अंतिम तारीख है वो एक और बता देते हैं। इस आवेदन जो एडवर्टाइजमेंट है इसके पॉइंट नंबर पाँच पर दर्शाया गया है कि आवेदन की, आवेदन करने की जो अंतिम तारीख है वो रोजगार में इस विज्ञापन की प्रकाशन तिथि से 35 दिन होंगे, यानी आज 10 जुलाई को यह पब्लिश हो चुका है और उस हिसाब से आपको 14 अगस्त 2021 तक आपने ऑफलाइन आवेदन भेज देने हैं। और जो कैंडिडेट जम्मू मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, सिक्किम और जम्मू कश्मीर राज्य के लद्दाख डिवीज़न, हिमाचल के लाहौल स्पीति जिला, चंबा ज़िले से और पांगी सब डिवीज़न, अंडमान निकोबार द्वीप समूह से संबंध रखते हैं और इन पदों के लिए दिल्ली में अप्लाई करना चाहते हैं, उन्हें एडवर्टाइजमेंट के प्रकाशन की तिथि से बयालीस दिन की समय मिलेगा। उन्हें अधिक समय मिलता है, सात दिन का अधिक समय मिलता है, क्योंकि वहाँ से डाक प्राप्ति में समय अधिक लगता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नई भर्ती की जानकारी के साथ। तब तक के लिए आपको नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें, क्योंकि इससे आने वाली अगली वीडियो में आप जानेंगे कि इस Rajputana rifle regiment centre Delhi cantt के द्वारा जो ये एडवर्टाइजमेंट की गई है विभिन्न पदों के लिए, इनके लिए आप ऑफलाइन एप्लीकेशन परफॉर्मा किस प्रकार से भरेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नई भर्ती की जानकारी के साथ। तब तक के लिए आपको नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।